जय किसान, जय राजस्थान, जय भारत। भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के कार्यक्रम कृषि दर्शन में आप सभी किसान भाई बहनों का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन, नमस्कार। मैं हूं आपके साथ चंचल। किसान भाइयों, आज कृषि दर्शन की शुरुआत हम आनंद परम की पंक्तियों से करेंगे। वो कहते हैं कि कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अर्जुन के तीर सा सद मरुथल में भी जल निकलेगा। यानी कि अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए सतत मेहनत बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारे किसान साथी तो करते ही हैं, साथ ही साथ उनकी उन्नति के लिए उनका मार्गदर्शन करते हुए कृषि दर्शन भी सदा उनका सच्चा साथी बना रहता है। आज कृषि दर्शन में हम प्याज की खेती की बात करेंगे, मगर उससे पहले आइए देखते हैं खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार, खबरें खेती की में आप सभी का स्वागत है। कृषि दर्शन के पूरे परिवार की ओर से आप सभी को रंगों भरे त्योहार होली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आइए शुरुआत करते हैं खेती से जुड़ी आज की खास खबरों के साथ। भेड़ बकरी और खरगोश पालन पर आठ दिवसीय प्रशिक्षण का आगाज। गौमूत्र और चूने के प्रयोग से फसलों की कई समस्याओं का निदान संभव। खेती में पेस्टिसाइड्स और रासायनिक उर्वरकों के अधिक प्रयोग से बचें। और गुढ़ामलानी में बाजरे के मूल्य संवर्धन पर कार्यक्रम का आयोजन। केंद्रीय भेड़ और ऊन अनुसंधान संस्थान अविका नगर में राष्ट्रीय कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत भेड़ बकरी और खरगोश पालन पर आठ दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया गया।
कार्यक्रम को संस्थान के निदेशक डॉक्टर अरुण तोमर ने संबोधित करते हुए कहा कि इस प्रशिक्षण में नौ राज्यों से स्ववित्त पोषीय 28 प्रतिभागी भाग ले रहे हैं। साथ ही जम्मू और कश्मीर से लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद द्वारा प्रायोजित 17 प्रशिक्षणार्थी भी भाग ले रहे हैं, जो कि भेड़ बकरी पालन से जुड़े हुए वेटनरी कर्मचारी हैं। उन्होंने बताया कि बदलते परिवेश और किसानों की समस्याओं को देखते हुए संस्थान के वैज्ञानिकों ने भेड़ बकरी और खरगोश पालन के व्यावहारिक और वैज्ञानिक प्रबंधन पर अपने प्रयासों से संस्थान द्वारा विकसित की गई तकनीकों से प्रशिक्षण प्रारूप तैयार किया है, जो विभिन्न राज्यों से आए किसानों और प्रतिभागी प्रशिक्षणार्थियों की जानकारी, ज्ञान और प्रायोगिकी अनुभव हेतु काफ़ी उपयोगी है। यह प्रशिक्षण किसान और युवा आबादी को शिक्षित इंटरप्रेन्योर बनाने और देश में बढ़ती मांस, ऊन, दूध और खाद की आपूर्ति करने और किसानों को आत्मनिर्भर बनाने में सहायक होगी। उन्होंने बताया कि वर्तमान में देश में राष्ट्रीय पशुधन मिशन योजना चल रही है, जिसमें भेड़ बकरी और पोल्ट्री पर सरकार द्वारा 50 प्रतिशत सब्सिडी दी जा रही है, जिसका फायदा किसान यह प्रशिक्षण प्राप्त कर उठा सकते हैं।
श्री राम शांताय जैविक कृषि अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र कोटा में गौमूत्र और चूने के मिश्रण पर शोध के बाद फसलों की कई समस्याओं का सरल निदान निकाला गया।
केंद्र के मुख्य शोधकर्ता डॉक्टर पवन के टांक ने बताया कि 15 लीटर पानी में मात्र डेढ़ लीटर गौमूत्र और चूने की दो ट्यूब घोलकर छिड़काव करने पर फसलों में कई तरह के पोषक तत्व और रोग का निदान हो रहा है। उन्होंने बताया कि वर्तमान में तापमान के असंतुलन और पोषक तत्वों की कमी की वजह से अधिकतर फसलों में नुकसान होने की संभावना बढ़ रही है। इस बार कई फसलों की नीचे की पत्तियां पीली होने की समस्या बढ़ी है, जिससे किसान भाइयों की हर बार की तरह चिंता बढ़ी है। उन्होंने बताया कि इसके सरल उपाय के अभाव में कई तरह के उपचार के बावजूद भी सकारात्मक परिणाम नहीं मिले। उन्होंने बताया कि तकनीकी अध्ययन के अनुसार भूमि में पोषक तत्व की कमी के साथ तापमान के असंतुलन की वजह से जीवाणुवीय गतिविधि कम हो जाती है, जिसके कारण नाइट्रोजन और अन्य आवश्यक पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। इसकी वजह से फसल में निचली पत्तियां पीली हो जाती हैं। ऐसे ही फास्फोरस और पोटास की कमी का प्रभाव कई फसलों में देखा गया। फास्फोरस की कमी से धनिये में नीलापन और पोटाश की कमी की वजह से कई फसलों में पत्तियों के किनारे काले और जले हुए हो जाते हैं। इसी के साथ फसलों में कई फफूंद जनित रोग का प्रकोप भी बढ़ रहा है। इन सभी के सरल निदान के लिए गौमूत्र और चूने का प्रयोग करके कई फसलों में निदान पाया गया। केंद्र के रसायन प्रशिक्षण प्रयोगशाला के जांचकर्ता देशराज मीणा ने बताया कि गौमूत्र में निश्चित मात्रा में चूना मिलाने से कई तरह के गुणधर्म सामने आते हैं, जैसे गौमूत्र में उपलब्ध तत्व और फफूंद नियंत्रक गुण में वृद्धि का होना प्रमुख विषय है। इसी वजह से यह उपलब्धि हासिल हुई। ग्राम विकास प्रमुख ने बताया कि यह प्रयोग 50 से अधिक गांवों में किसानों के द्वारा किया गया है।
कृषि महाविद्यालय कुम्हेर में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर विचार गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में छात्रों और किसानों ने भाग लिया।
कार्यक्रम की अध्यक्षता करते हुए महाविद्यालय के डीन डॉक्टर उदयभान सिंह ने कहा कि विज्ञान ने तकनीकी के माध्यम से मानव के जीवन को सरल बनाया है। विज्ञान ने सामाजिक, आर्थिक और नैतिक पहलुओं में भी परिवर्तन किया है। आधुनिक चिकित्सा, मशीनीकरण, बिजली, संचार साधन, कंप्यूटर, डिजिटल विश्व, रहन सहन आदि विज्ञान की देन हैं।
उन्होंने बताया कि हमें विज्ञान के दुरुपयोग जैसे खेती में पेस्टिसाइड्स और रासायनिक उर्वरकों का अंधाधुंध प्रयोग, अनियंत्रित औद्योगिकीकरण से पर्यावरण प्रदूषण, परमाणु बम, जैव प्रौद्योगिकी का मानव और फसलों में अविवेकपूर्ण प्रयोग, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के अति विस्तार आदि से बचना चाहिए।
कृषि विज्ञान केंद्र गुढ़ामलानी पर बाजरे के मूल्य संवर्धन पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में किसानों ने भाग लिया।
इस अवसर पर डॉक्टर जेपी मिश्र, निदेशक अटारी जोन द्वितीय जोधपुर ने बताया कि वर्तमान में भारत में प्रतिवर्ष लगभग 24 प्रतिशत अनाज, फल और सब्जियाँ नष्ट होते हैं। खाद्यान्न उत्पादन प्रतिदिन बढ़ रहा है। कृषि उत्पादन अधिक होने पर, बाजार में मूल्य कम होने पर और रख रखाव की सही जानकारी नहीं होने पर उनका अवमूल्यन हो जाता है। यदि किसानों को खाद्यान्न और मूल्य संवर्धन की विस्तृत जानकारी और स्वरोजगार के महत्व का विस्तृत ज्ञान होगा तो कृषि उत्पादों का मूल्य संवर्धन हो जाएगा और आय के नए स्रोत बनेंगे। कृषि विज्ञान केंद्र गुढ़ामलानी के वरिष्ठ वैज्ञानिक और अध्यक्ष डॉक्टर बी एल मीणा ने बताया कि वर्तमान समय में वर्ष 2023 को मिलेट वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि केवीके द्वारा समय समय पर मूल्य संवर्धन पर विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षण और जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस दौरान किसानों को मूल्य संवर्धन के विभिन्न उत्पाद जैसे बाजरे का बिस्कुट, नमकीन, केक आदि उत्पादन के बारे में बताया गया। डॉक्टर सुमन शर्मा ने सभी आए हुए किसानों को मूल्य संवर्धन लैब का भ्रमण करवाकर मिलेट्स के बारे में जागरूक किया।
किसान भाइयों, खबरें खेती की में आज इतना ही। आप देखते रहिए कृषि दर्शन। नमस्कार।
किसान भाइयों, कार्यक्रम में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि कार्यक्रम की शुरुआत में हमने आपसे कहा था कि आज हम बात करेंगे प्याज की खेती से संबंधित। जी हाँ किसान भाइयों, प्याज का बीज उत्पादन किस तरह किया जाए और क्या समसामयिक गतिविधियाँ इस समय प्याज की खेती में करनी है, इस विषय पर हम आपके लिए जानकारियाँ लेकर आए हैं और जानकारी हमें दे रहे हैं हमारे आज के विशेषज्ञ श्री लक्ष्मी नारायण बैरवा, प्रोफेसर उद्यान, श्रीकरण नरेंद्र कृषि विश्वविद्यालय जोबनेर से। नमस्कार साहब।
नमस्कार नमस्कार।
जैसा कि आज का हमारा विषय है प्याज के बीज उत्पादन और समसामयिक गतिविधियों की बात कर रहे हैं। सबसे पहला सवाल यही मन में उठता है कि प्याज का हमारे जीवन में क्या महत्व है, हमारे दर्शकों को बताइए।
राम राम किसान भाइयों, जैसा कि हम सब्जी की बात करते हैं, सब्जी की बात करते ही प्याज का हमारे जीवन में महत्व एवं उपयोगिता का प्रश्न आ जाता है। जैसा हम जानते हैं कि प्याज एक बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण सब्जी है, जो हमारे दैनिक आहार में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। हम रोज़ाना किचन के अंदर हमारा जो प्याज है वो बहुत ही आवश्यक रूप से उपलब्ध होना बहुत आवश्यक है। जैसा कि हम जानते हैं, रोज़ाना सब्जियों के लिए या किसी और की बात करते हैं तो प्याज का नाम अवश्य आता ही आता है। जैसा कि हम जानते हैं कि प्याज में बहुत उपयोगी तत्व मौजूद रहते हैं। जैसे खनिज लवणों के बारे में अगर बात करें तो पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम इत्यादि जो बहुत ही उपयोगी साबित होते हैं। साथ ही साथ प्याज के अंदर विटामिन सी की मात्रा भी बहुतायत तौर पर पाई जाती है, जो हमारे मानव शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। प्याज का अगर बात करें तो रोज़ाना हमें इस इसका इस्तेमाल होता है। प्याज की अगर उपयोगिता दूसरे के बारे में अगर हम बात करें तो प्याज हमारे रक्त संचार को नियंत्रण करता है, हृदय गति को नियंत्रण करता है। साथ ही साथ जैसा हम जानते हैं कि लू से बचाने के लिए भी प्याज एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारगर सब्जी है। ये सब्जी के साथ साथ इसको मसालों के रूप में भी काम में लिया जाता है। मसालों के साथ में इसको उबाल करके काम में लिया जाता है, पका करके काम में लिया जाता है, सूखा करके काम में लिया जाता है। ये अनेक प्रकार के प्र, अनेक प्रकार से अनेक प्रकार के व्यंजनों के अंदर इसका महत्वपूर्ण योगदान है। आजकल जैसा कि हम जानते हैं कि अनेक प्रकार के फास्ट फूड आ गए, तो उन फास्ट फूडों के अंदर प्याज की उपयोगिता दिन पे दिन प्रति दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। और साथ ही साथ इसकी अगर हम बात करें महत्वता की, उपयोगिता की और व्यावसायिक स्तर की और इसकी आर्थिक स्तर की, तो प्याज हमारे भारत के अंदर सबसे ज़्यादा उत्पादन होने वाले सब्जी है, जो कि अगर हम इसको देखा जाए तो भारत को कम से कम 800 से 1000 करोड़ रुपए की आर्थिक जो बाहर की मुद्रा होती है, उस मुद्रा से हमें इसका लाभ मिलता है। ये बहुत ही उपयोगी है। जैसा कि हम जानते हैं, इनके अलावा भी और कई अन्य प्रकार से प्याज का उपयोग लेते हैं। इसकी एक विशेष प्रकार की जो गंध है, विशेष प्रकार का जो स्वाद है, वो अनेक व्यंजनों में एक विशिष्ट रोल अपना अदा करता है।
जी बैरवा साहब, जानना चाहेंगे कि प्रदेश राजस्थान की बात करें तो कौन-कौन से ऐसे इलाके हैं जहां की प्याज की खेती के लिए वो बिल्कुल अनुकूल हैं या जहां पर प्याज की खेती बहुत अच्छे से की जा रही है, बताइए।
प्याज की जहाँ तक बात करते हैं, कि विश्व के अंदर भारत एक अपना विशेष स्थान रखता है चीन के बाद। जैसे कि हम जानते हैं कि भारत जो दुनिया के अंदर दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है प्याज के लिए, और भारत में अगर अन्य अनेक स्थानों की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र है, गुजरात है, तमिलनाडु है और मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, राजस्थान है और हरियाणा है, यहाँ सबसे ज़्यादा हमारे प्याज का उत्पादन होता है। अगर इसके साथ अगर हम बात करें कि राजस्थान की, कि राजस्थान में से कौन-कौन सी जगह है जहाँ प्याज का सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है, तो सीकर है, झुंझुनू है, अलवर है, जयपुर है, अजमेर है, दौसा है, इन जिलों के अंदर प्याज का सबसे ज़्यादा उत्पादन उत्पादन होता है। एक चीज़ की अगर बात करें भारत देश के अंदर लगभग उन्नीस लाख हेक्टेयर के अंदर इसकी खेती की जाती है। साथ ही एक सौ पैंसठ से एक सौ सत्तर लाख मीट्रिक टन इसका उत्पादन होता है, जो कि एक बहुत बड़ा अपना स्थान रखता है।
जी बैरवा साहब, बात करें, जैसा कि हमारा विषय है, हम प्याज बीज उत्पादन की बात कर रहे हैं, ऐसे में प्याज का बीज उत्पादित करने के लिए किन विशिष्ट चीज़ों की आवश्यकता होती है, बताइए।
पहले तो यह है कि प्याज उत्पादन जो करते हैं, विशेष तौर से हमारा जो उत्पादन है भारत देश का, वैसे उत्पादन में तो हमारा खूब है, लेकिन उसके साथ ही हमारी जो उत्पादकता है वो बहुत कम मात्रा के अंदर होती है। तो उस मात्रा को अधिक करने के लिए ऐसे बहुत सारे उपाय हैं जिससे द्वारा हमारी इसकी उत्पादकता बढ़ सकती है। जैसे किसान भाई अगर हमारे द्वारा उपयोगी जो लिटरेचर है, जिसको कहते हैं लिटरेचर, वो अगर समय पर उसका सही खेत पर उसका इस्तेमाल करें, विधियों का, तकनीकों का सही इस्तेमाल करें, तो हमारी उत्पादकता बढ़ सकती है। इसमें एक बीज एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। समय पर बीज उपलब्ध होना, अच्छी क्वालिटी का बीज उपलब्ध होना, अगर ये सारे बीज उत्पादन समय पर उपलब्ध हो जाए किसान भाइयों को, तो उससे हमारी उत्पादकता है उसमें भी काफ़ी फर्क पड़ सकता है। तो जैसा कि हम मानते हैं कि बीज एक बहुत महत्वपूर्ण होता है, तो अगर समय पर बीज उपलब्ध हो जाए तो किसान की आय भी बढ़ेगी और साथ के साथ में सुगमता से बीज भी उपलब्ध होगा, कम मात्रा के अंदर भी उसको उपलब्ध हो, हो पाएगा और उसको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बीज की जहाँ तक हम बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या आवश्यकताएं हैं, बीज उत्पादन के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम बात कर सकते हैं। पहली चीज़ है उसकी किन किन क्षेत्रों के अंदर विशेष तौर से इसका उत्पादन किया जाता है। जैसे हमारे शीतोष्ण इलाका है, समशीतोष्ण इलाका है, वहाँ सबसे ज़्यादा प्याज का उत्पादन किया जाता है, उसका बीज का उत्पादन कर सकते हैं। जैसे कि हम राजस्थान की अगर बात करें तो राजस्थान का जो क्षेत्र है, हमारा जयपुर जिला है और श्री गंगानगर जिला है, ये सबसे महत्वपूर्ण और एक उपयोगी क्षेत्र है जहाँ पे इसका बीज का उत्पादन किया जा सकता है। इसके लिए दो तीन महत्वपूर्ण बातें होती है। जैसे हम तापमान की अगर बात करें तो तापमान हमें इसके लिए चाहिए कम से कम बारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड केवल और उसका हड़वार के लिए। बाकी बीज को, बीज पकते वक्त पंद्रह से और बीस डिग्री सेंटीग्रेड, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड तक इसकी आवश्यकता होती है। साथ ही साथ जब बीज पकता रहता है, पकाव की स्थिति के अंदर होता है, जब हमारे इसकी जो सूखा वातावरण चाहिए और नमी नमी की भी उसके अंदर थोड़ी सी आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से हमारे ये तापमान की बात होती है। बात करते हैं अगर ज़मीन की, तो इसके लिए पहले ऐसा खेत या ऐसी जगह का चुनाव करते हैं जहाँ पहले हमने उस खेत के अंदर प्याज नहीं लिया हो या लहसुन की खेती नहीं की हो या इसके बीज उत्पादन नहीं लिया हो, तो ऐसी जगह ऐसा खेत हम इसके लिए चुनाव करते हैं ताकि उसकी उत्पादकता अच्छी रहे। साथ ही साथ और बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखना चाहिए। बीज उत्पादन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात होती है। जैसे आप सपोज कीजिए कि दो अलग-अलग किस्मों का बीज उत्पादन कर रहे हैं, तो दो किस्मों का उत्पादन बीज उत्पादन कर रहे हैं तो उसके लिए दूरी बहुत आवश्यक होती है। वो दूरी इस वजह से रखी जाती है ताकि एक दूसरे की क्रॉस नहीं हो पाए, क्योंकि प्याज क्रॉस पोलिनेटेड सब्जी है और इसके लिए अलग-अलग दूरियां निर्धारित की जाती है। जैसे 500 मीटर की दूरी रखते हैं जैसे आपके लिए टीएफएल सीड प्रोडक्शन के लिए और सर्टिफाइड सीड के लिए 500 मीटर की दूरी रखती है। और अगर हमको ब्रीडर सीड उत्पादन करना है और फाउंडेशन सीड उत्पादन करना लिए, उसके लिए कम से कम हमें 1000 मीटर की दूरी रखेंगे एक किस्म से दूसरी किस्म के लिए। और अगर दूरी नहीं रख पाते हैं तो बीज उत्पादन के लिए हम उस एरिया के अंदर इस प्रकार की थैलियाँ खबर कर देते हैं ताकि उसका क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हो सके।
जी बैरवा साहब, अब बात करते हैं कि जो विधि होती है प्याज का उन्नत बीज उत्पादन करने की, उससे हमारे किसान साथियों को रूबरू कीजिए, क्योंकि परंपरागत अगर विधि की बात की जाए तो बीज से बीज या कंद से कंद से ही प्याज का बीज बनाया जाता था। ऐसे में नई तकनीकों को, नवाचारों को किस तरह शामिल किया गया है, ये भी बताइए।
किसान भाइयों, बीज, प्याज का बीज उत्पादन की एक अलग प्रकार की विधियां होती है। उनको, उनका जो टेक्नोलॉजीज है, उनकी जो तकनीकी है, वो हमें ध्यान में रखनी चाहिए। साधारण तौर पे इनके दो प्रकार की विधियां होती है जिस विधि से हम प्याज का बीज तैयार कर सकते हैं। पहली विधि होती है बीज से बीज तैयार करना। इस विधि में क्या करते हैं, <clears throat> बीज से बीज तैयार करने के में कि पहले बीज को नर्सरीज के अंदर तैयार करके सीडलिंग तैयार की जाती है, पौध तैयार की जाती है। उन पौध को हम जुलाई अगस्त महीने के अंदर खेत के अंदर जो ऊंची उठी हुई क्यारियाँ होती है वहाँ लगा देते हैं। लगाने के बाद में उनका पूरा ध्यान रखा जाता है, उसके पानी का, उसकी उर्वरक का, और उनको इस प्रकार से लगाया जाता है कि उसको बीज उत्पादन के लिए दूरी भी निर्धारित की जाती है। जैसे उनकी लगाते वक्त ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि पैंतालीस से साठ सेंट, पैंतालीस से और तीस सेंटीमीटर की दूरी रखी जाती है ताकि उसमें खाद लगा सकते हैं, पानी लगा सकते हैं। इस विधि में यह है कि इसके जो कंद है, इसके जो बल्ब होते हैं वो अक्टूबर माह में पक जाते हैं, लेकिन उस बल्ब को हम निकालते नहीं हैं, उस बल्ब को एज सच लगे रहने देते हैं, साथ ही साथ में पानी और उर्वरक उसके साथ में लगाते रहते हैं ताकि उसकी बढ़वार हो सकते हैं। उससे क्या होगा कि नवंबर माह के अंदर उसी में से वापस फुटान हो जाती है उस बल्ब में से, कंद में से, और अगली जनवरी फरवरी के अंदर उससे बीज फूल आना स्टार्ट हो जाता है, फूल बनने लग जाते हैं और अप्रैल और मई के महीने के अंदर उसी से बीज तैयार हो जाते हैं। और ये इस प्रकार से एक बीज से बीज की विधि होती है, इस विधि को बीज से बीज तैयार करना बोलते हैं। दूसरी विधि होती है कंद से बीज तैयार करना। कंद से बीज तैयार करने के अंदर भी दो विधियाँ होती है। इसके अंदर होता है कि एक वर्षीय, एक वर्षीय फसलों के अंदर कंद से बीज वो तैयार की जाती है जो खरीफ मौसम के अंदर, खरीफ के अंदर जिसकी बुआई की जाती है। ये भी लगभग लगभग बीज से बीज विधि के समान ही है, लेकिन इसमें एक अंतर ये रखा जाता है कि, कि बीज जैसे कंद बनते हैं तो कंदों को अक्टूबर महीने के अंदर निकाल लिए जाते हैं और निकालने के बाद में उसको एक सप्ताह दो सप्ताह सुखाते हैं और सुखाने के बाद वापस साठ से और तीस सेंटीमीटर की दूरी पे वापस नवंबर के महीने में लगा दिए जाते हैं। और लगाने के बाद में ये देखते हैं कि फरवरी और मार्च के अंदर वापस उसके अंदर फूल आना स्टार्ट हो जाता है और अप्रैल मई में हमारे पूरे पूरे बीज उससे उपलब्ध तैयार हो जाते हैं। इसमें लगभग हमारा एक वर्ष का समय लगता है। इसमें मुख्यतः जो किस्में काम में ली जाती है जैसे एन फिफ्टी थ्री है, अर्का कल्याण है, डार्क रेड है, ये किस्में हैं जो इसके अंदर महीने के अंदर तैयार है। इसमें हमें लाभ ये रहता है कि बीज कंद है, उस कंदों का जो भंडारण का समय जो ज़्यादा समय चाहिए उसमें भंडारण में ज़्यादा समय नहीं लगता है। और इसके अंदर जो दूसरी विधि होती है कंदों से कंदों से बीज बीज तैयार करना, ये सर्वोत्तम मानी जाती है क्वालिटी के हिसाब से, क्वांटिटी के हिसाब से। इसमें दो वर्ष का समय लगता है। एक वर्ष के समय के अंदर बीज तैयार, कंद तैयार होते हैं, दूसरे वर्ष के अंदर वापस कंद, कंदों को बीज के लिए तैयार किया जाता है। जैसे इसके लिए अंदर जो सीडलिंग है, जो पौधशाला वो तैयार करते हैं, वो तैयार करने के बाद में उनको लगाते हैं नवंबर महीने के अंदर। नवंबर महीने के अंदर उनको खेत, खेत के अंदर लगा देते हैं और जनवरी फरवरी के अंदर उसकी सीडलिंग तैयार करते हैं। वापस, वापस अप्रैल के महीने के अंदर उससे कंद बनने, बन जाते हैं, उस कंदों को हम निकाल लेते हैं। उन कंदों को मई से लग करके आने वाले अक्टूबर महीने तक उसको स्टोर करके रखते हैं और उन कंदों को वापस नवंबर महीने के अंदर उस, उन कंदों को लगाते हैं खेत के अंदर। और वाप, वापस जब हम देखते हैं कि फरवरी के अंदर उसके फ्लावरिंग हो जाती है, फूल बनना स्टार्ट हो जाते हैं और अप्रैल मई के अंदर हमारे फूल हमारे बीज तैयार हो जाते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण विधि है। साथ ही साथ में जो रबी के अंदर काम आने वाली जो किस्में हैं वो सबसे ज़्यादा इसके अंदर बीज उत्पन्न करते हैं।
बहुत ही बढ़िया जानकारी लक्ष्मीनारायण बैरवा साहब आप हमारे बीच में आए और आपने दी कि प्याज के बीज किस तरीके से तैयार करने हैं, किस तरीके की समसामयिक गतिविधियां हमें करनी चाहिए। आप अपना अमूल्य समय निकाल के आए, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
राम राम।
किसान भाइयों, हमें पूरा विश्वास है कि आज के कार्यक्रम में प्याज के बीज से जुड़ी हुई जानकारियों का लाभ उठाते हुए आप भी प्याज का उन्नत बीज उत्पादन जरूर करेंगे। आप कृषि दर्शन में क्या कुछ नया देखना चाहते हैं, इसके लिए आप हमें पत्र लिख सकते हैं। हमारा पता है कार्यक्रम कृषि दर्शन, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, जयपुर। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है krishi darshan Jaipur at the rate Gmail dot com. और चलते चलते अपना संकल्प ज़रूर दोहराएंगे कि मेहनत का नहीं है कोई भी विकल्प, किसान की उन्नति कृषि दर्शन का संकल्प। इसी संकल्प के साथ दीजिए चंचल को आज्ञा। जय हल, जय हलधर।